नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल ncert_science_plateform पर। आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं क्लास टेंथ की जो टेक्स्ट बुक है साइंस की, उसके chapter how do organisms reproduce से asexual_reprduction। आज का जो टॉपिक है वो आपका है asexual_reprduction। तो asexual_reprduction से रिलेटेड कुछ जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस है जो आपके एग्जाम्स के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो हम आपके लिए उनको लेकर के आए हैं। आइए शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो सबसे पहले आपका जो क्वेश्चन है asexual_reprduction इज़, यानी asexual_reprduction क्या है? A fusion of specialised cells, specialised cells का फ्यूजन, या फिर B a method by which all type of organisms reproduce, एक ऐसा मेथड जिसके द्वारा सभी प्रकार के ऑर्गेनिजम्स रिप्रोडक्शन करते हैं, या C a method producing genetically identical offspring, एक मेथड जिसके द्वारा आनुवंशिक तौर पर जेनेटिकली जो आ, समान जो आ, संतान है उनको आ, उत्पन्न किया जाता है, प्रोड्यूस किया जाता है, या D a method in which more than one parent are involve, एक एक मेथड जिसमें एक से ज़्यादा पेरेंट्स इन्वॉल्व हैं। तो इसका जो सही आंसर है, सही आंसर होगा आपका C a method producing genetically identical offspring. आपकी जो asexual_reprduction है वो एक ऐसा मेथड है जिसके द्वारा जो जेनेटिकली आइडेंटिकल ऑफस्प्रिंग को क्या किया जाता है, जन्म दिया जाता है, प्रोड्यूस किया जाता है। Next question is one of the of the following organisms does not reproduce by binary_fision, this is, इनमें से कौन सा ऑर्गेनिजम्स है जो binary_fision के द्वारा रिप्रोड्यूस नहीं करता है, जिनमें binary_fision के द्वारा प्रजनन नहीं होता है, वो कौन है? A amoeba, B plasmodium, C leishmania या डी आपका पैरामीशियम। तो अगर आप इसमें से देखेंगे आ, जो इसमें से जो binary_fision जिसमें नहीं पाया जाता है वो है आपका बी प्लाज्मोडियम। प्लाज्मोडियम जो माइक्रोब है ये भी आपका प्रो, प्रोटोजोअन है प्लाज्मोडियम, जो कि आपके मलेरिया का भी कॉजिंग माइक्रोब है। तो इसमें binary_fision नहीं पाया जाता है। इसके अलावा सारे अमीबा, लीशमानिया और पैरामीशियम आपके binary_fision के द्वारा रिप्रोड्यूस करते हैं। इसके बाद आपके पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है the micro organism which reproduce by multiple fission is, यानी वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो आपके मल्टीपल फिजन के द्वारा जिस जो क्या करता है रिप्रोड्यूस होता है, यानी जिस ऑर्गेनिजम्स में मल्टीपल फिजन होता है, बहु विखंडन होता है, एक से ज़्यादा टुकड़े जिसके होते हैं वो आ, कौन है?
कालाजार, मैरेस्मस, मलेरिया या फिर आपका अमीबियासिस। यानी जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो क्या करता है मल्टीपल फ्यूजन के द्वारा रिप्रोड्यूस करता है, वो उनमें इनमें से कौन सी बीमारी प्रोड्यूस करता है? काला आजार, मैरेस्मस, मलेरिया या फिर अमीबियासिस। तो जो माइक्रो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जिसमें आपका मल्टीपल फ्यूजन होता है वो है, होता है प्लाज्मोडियम, और प्लाज्मोडियम के द्वारा मलेरिया डिजीज़ होती है। प्लाज्मोडियम प्लाज्मोडियम जो माइक्रोब है उसके द्वारा कौन सी डिजीज़ होती है? मलेरिया डिजीज़ होती है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the protozoan having a flagellum as at its one end is. वह प्रोटोजोअन जिसके uh, एक हिस्से पे, एक छोर पे फ्लैजिलम पाया जाता है वो कौन सा है? फ्लैजिलम अगर आप देखे होंगे आपने इस तरह के ऑर्गेनिज्म जो है उनसे इस प्रकार के ये जो फ्लैजिलम निकले हुए होते हैं, फ्लैजिला जो होता है ये क्या करता है, मूवमेंट में मदद करता है। तो इनमें से कौन से प्रोटोजोअन में एक इन पे फ्लैजिलम पाया जाता है? अमीबा में, पैरामीशियम में, हाइड्रा में या फिर लीशमानिया में। तो जो फ्लैजिलम जो पाया जाता है ये पाया जाता है आपका लीशमानिया डोनोवेनी में। लीशमानिया डोनोवेनी जो क्या करता है, जो काला आजार जो डिजीज़ है, काला आजार डिजीज़ का भी क्या है, माइक्रोब है। तो जो प्रोटोजोन जिसमें फ्लैजिलम पाया जाता है एक एंड पे, वो क्या है आपका लीशमानिया डोनोवेनी। इसके बाद आपके पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका one of the following organisms does not reproduce by budding, this is, यानी इनमें से कौन सा जो ऑर्गेनिज्म है उसमें budding की जो प्रोसेस है, budding की प्रोसेस के द्वारा रिप्रोडक्शन नहीं होता, यानी उनमें बड्स नहीं बनते हैं। तो वो कौन सा है? स्पंज, यीस्ट, हाइड्रा या फिर प्लेनेरिया। तो इसका जो सही आंसर होगा, सही आंसर इसका होगा प्लेनेरिया, डी प्लेनेरिया इसका क्या होगा, सही आंसर होगा। प्लेनेरिया जो होता है इसमें budding नहीं होता है, बल्कि इसमें क्या होता है, अगर आपने प्लेनेरिया को देखा है तो इसमें क्या होता है, रीजनरेशन होता है। इसमें क्या होता है, रीजनरेशन होता है बहु, यानी अगर आपने जो देखा था, पढ़ा होगा एनसीईआरटी बुक में, ये अगर आपका प्लाज्मोडियम है तो इसके अगर जितने टुकड़े होंगे उस प्रत्येक टुकड़े से, अगर जैसे ये पहला टुकड़ा है इससे एक प्लाज्मोडियम बनेगा, बीच वाले टुकड़े से दूसरा बनेगा, ये वाले से तीसरा, यानी प्रत्येक से क्या होता है, नया ऑर्गेनिजम्स बनता है। तो प्लाज्मोडियम में जो प्लेनेरिया जो होता है, प्लेनेरिया में आपका क्या होता है, रीजनरेशन होता है। तो सही आंसर होगा डी प्लेनेरिया।
Next question is the disease kala azar is caused by a micro organism known as, यानी काला आजार जो बीमारी है वो कौन से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के द्वारा होता है? ए प्लेनेरिया के द्वारा, बी लीच के द्वारा, सी लीशमानिया के द्वारा या डी प्लाज्मोडियम के द्वारा। तो काला आजार जो डिजीज़ होती है, अगर इसका सही आंसर देखें तो इसका आंसर है सी लीशमानिया। लीशमानिया डोनोवेनी जो माइक्रोब होता है उसके द्वारा कौन सी बीमारी होती है? काला आजार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है reproduction is essential for living organism in order to. Reproduction क्यों जरूरी है लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए? रिप्रोडक्शन क्यों जरूरी जरूरी है? ए है keep the individual organ alive, individual organ जो है उसको जिंदा रखने के लिए, फुलफिल their energy requirements, अपनी एनर्जी की जो आवश्यकता है उनको पूरा करने के लिए, सी मेंटेन ग्रोथ, ग्रोथ को मेंटेन करने के लिए, या continue the species for ever, कि वो जो स्पीसीज है उसका अस्तित्व बनाए रखने के लिए, कि हमेशा वो कंटिन्यू रखे रहे, उसका अस्तित्व बनाए बनाए रहे इसके लिए। तो सही आंसर डी कि कोई भी स्पीसीज है जब रिप्रोडक्शन होगा, रिप्रोडक्शन के कारण उसका क्या बनाए बना हुआ रहेगा, पृथ्वी पे उसका अस्तित्व बना हुआ रहेगा। इसके बाद आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन है the unicellular organisms which reproduce by budding, यानी कौन सा यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है जो budding की प्रोसेस के द्वारा जो रिप्रोड्यूस करता है? A spirogyra, B hydra, C planaria या डी यीस्ट। तो इसमें आपको पूछा गया है यूनिसेलुलर। अगर आप देखेंगे budding क्या होता है, आपके हाइड्रा में भी budding होता है, ठीक है। स्पाइरोगायरा जो है, स्पाइरोगायरा में तो आपका fragmention होता है, इसका जो फ्रेगमेंट है वो स्पाइरोगायरा अलग अलग फ्रेगमेंट टूटते हैं, और हाइड्रा में आपका budding होता है। प्लेनेरिया में अगर आप देखेंगे इसमें रिजनरेशन होता है और यीस्ट में budding होता है। लेकिन आपका क्वेश्चन पूछा गया है यूनिसेलुलर, तो सही आंसर अगर इसका होगा यूनिसेलुलर इनमें से कौन है, यीस्ट है। तो यीस्ट जो होता है, यीस्ट में क्या होता है, budding के द्वारा क्या होता है, रिप्रोडक्शन होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है a multicellular organism which reproduce by budding, यानी इनमें से कौन सा मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है जो budding की प्रोसेस के द्वारा रिप्रोडक्शन करता है, अमीबा, यीस्ट, लीशमानिया या फिर हाइड्रा। तो अगर आप देखेंगे मल्टी सेलुलर की बात हुई है, इसमें यीस्ट भी है जिसमें budding के द्वारा रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है, और हाइड्रा भी है, लेकिन यीस्ट क्या है, ये होता है यूनिसेलुलर, इसीलिए सही आंसर होगा हाइड्रा, क्योंकि हाइड्रा क्या होता है, ये होता है मल्टी सेलुलर, ये होता है, इसलिए इसका जो सही आंसर होगा, सही आंसर होगा हाइड्रा, क्योंकि हाइड्रा क्या होता है, मल्टी सेलुलर होता है।
इसके बाद आपके पास है नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, the offspring formed by asexual reproduction method have greater similarity among themselves because, यानी जो ऑफस्प्रिंग, जो संतान असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के द्वारा जो उत्पन्न होती है वो अपने पेरेंट्स से ज़्यादा मिलती जुलती है, इसका रीज़न क्या है? और कुछ ऑप्शन दे रखे हैं कि asexual reproduction involves only one parent, के असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में केवल एक पेरेंट इन्वॉल्व रहता है, आ, बिल्कुल सही बात है, एक ही पेरेंट रहता है। Asexual reproduction involves two parent, sexual में टू पेरेंट्स नहीं होते हैं। Asexual reproduction involve gamete, asexual reproduction में गैमिट होते हैं जबकि नहीं होते हैं। और नेक्स्ट है asexual reproduction does not involve gamete, तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या नहीं होते हैं, गैमिट्स नहीं होते हैं। तो अगर इसका सही आंसर देखें, आ, सही आंसर आ, जो इसका है अगर आप देख रहे हैं तो पहला और इसके अलावा चौथा, तो पहला और चौथा है आपका डी, ठीक है। इसी कारण इसमें क्योंकि क्या होता है, जब अगर गैमिट्स होंगे या टू पेरेंट्स होंगे तो इसमें क्या होगा, गैमिट्स के थ्रू क्या होगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है, जो वेरिएशंस हैं, वेरिएशंस क्या आते हैं, ज़्यादा आते हैं। इसके बाद आपके पास नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, a simple multicellular animal having tentacles which lives in fresh water usually reproduce by the asexual process of, कि एक सिंपल मल्टीसेलुलर एनिमल है जिसमें टेंटिकल्स पाए जाते हैं और ये फ्रेश वाटर में पाया जाता है, तो यूजुअली उसमें किसके द्वारा रिप्रोडक्शन होगा, आपके binary_fision के द्वारा, स्पोर फॉर्मेशन के द्वारा, budding के द्वारा या फिर fragmention के द्वारा। तो ये जो सिंपल मल्टीसेलुलर एनिमल है जिसमें टेंटिकल्स पाए जाते हैं ये हाइड्रा है, ठीक है। और इस आ, इसमें आपका budding के द्वारा क्या होगा, रिप्रोडक्शन होगा। इसमें रिप्रोडक्शन जो होगा budding के द्वारा होगा, तो सही आंसर है आपका सी budding. अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, one of the following does not reproduce by spore formation method, this is, इनमें से किसमें स्पोर फॉर्मेशन मेथड के द्वारा रिप्रोडक्शन नहीं होता? ए राइजोपस फंगस, राइजोपस में बिल्कुल स्पोर फॉर्मेशन होता है। पेनिसिलियम फंगस, पेनिसिलियम फंगस में भी बिल्कुल स्पोर फॉर्मेशन होता है। सी यीस्ट, डी ये सी आ, होना था यीस्ट फंगस या डी म्यूकर फंगस, तो म्यूकर फंगस में भी स्पोर फॉर्मेशन होता है। केवल एकमात्र जो इनमें से जो ऑप्शन है यीस्ट फंक्शन फंगस है, यीस्ट फंगस में इसमें क्या होता है, स्पोर फॉर्मेशन नहीं होता है, बल्कि इसमें क्या होता है, बड बनते हैं। तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा यीस्ट फॉर्मेशन, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये है आपके पास the factor responsible for the rapid spreading of bread mould on slice of bread, कि ब्रेड मोल्ड जो होता है उसका, उसके फैलने के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन फैक्टर है। जो ब्रेड अगर आपने देखा होगा, अगर आप उसको कहीं मॉइस्चर वगैरह में रखते हैं, खुली रखते हैं, तो उस पर क्या होता है, फंगस लग जाता है। तो इसका कारण क्या है, आ, इसका जो ऑप्शन दे रखे हैं, फर्स्ट है presence of large number of spores in air, air में बड़ी संख्या में स्पोर्स पाए जाते हैं, तो ये भी सही है, बिल्कुल तैरते रहते हैं। Presence of large number of thread like branches hyphae, ये भी सही है। Presence of moisture and nutrients, ये भी अगर आप देखेंगे, और formation of round shaped sporangia. तो इनमें से अगर आप देखेंगे जो बिल्कुल अप्रोप्रिएट जो आंसर है इसका है आपका आ, ये पहला और तीसरा, ए वाला, पहला और फर्स्ट और जो क्या है थर्ड ऑप्शन है, ये फर्स्ट और third. Presence of large number of spores in air, क्योंकि एयर में क्या होते हैं स्पोर्स जो हैं वो उड़ते रहते हैं और जहाँ पे उनको अप्रोप्रिएट कंडीशन होती हैं वो वहाँ पे जम जाते हैं। और दूसरा मॉइस्चर और न्यूट्रिएंट्स क्या होता है ब्रेड में अवेलेबल होगा, होता है। तो सही आंसर आपका रहेगा पहला और इसके अलावा तीसरा। अब इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, नेक्स्ट क्वेश्चन है one of the following reproduce by forming spores, this is, इनमें से कौन सा आ, जो स्पोर फॉर्मेशन के द्वारा जिनमें स्पोर्स बनते हैं उसके द्वारा रिप्रोड्यूस, रिप्रोड्यूस करता है। A fern, B planaria, C spirogyra और डी पोटैटो। तो अगर आप देखेंगे इनमें से जो सही आंसर है, सही आंसर आपका होगा जिसमें जो स्पोर्स जो है, स्पोर्स फॉर्मेशन जिसमें होता है वो है आपका फर्न। फर्न जो होते हैं इसमें क्या होता है, स्पोर फॉर्मेशन होता है। फर्न में क्या होता है, स्पोर फॉर्मेशन होता है, जिसके द्वारा वो क्या करते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं। बाकी अगर आप देखेंगे प्लेनेरिया में रिजनरेशन होता है, स्पाइरोगायरा में fragmention होता है और पोटैटो में भी क्या आते हैं, बड आते हैं, आई फॉर्मेशन होता है। Next question is asexual reproduction through budding takes place in. Asexual reproduction budding के द्वारा किस में होता है? ए अमीबा एंड यीस्ट, अमीबा में नहीं होता है, यीस्ट में होता है। यीस्ट एंड हाइड्रा, बिल्कुल ये सही है। यीस्ट और हाइड्रा में क्या होता है, इसके द्वारा रिप्रोडक्शन होता है। हाइड्रा एंड प्लाज्मोडियम में, या फिर कोरल्स एंड स्पंजेस जो हैं उनमें। तो अगर आप देखेंगे इसका सही आंसर है, आ, अगर आप देखेंगे एक यीस्ट और हाइड्रा में होता है और दूसरा कोरल्स एंड स्पंजेस में होता है। तो सही आंसर इसका है दूसरा और चौथा। तो दूसरा और चौथा आपका यानी डी क्या है, राइट आंसर है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, a feature of reproduction that is common to amoeba, yeast and bacterium is that.
कि कौन सा फीचर ऑफ रिप्रोडक्शन है जो अमीबा में, यीस्ट और बैक्टीरिया में एक जैसा है, कॉमन है, वो क्या है? They are multicellular, वो मल्टीसेलुलर होते हैं। They are all unicellular, वो यूनिसेलुलर होते हैं। दे रिप्रोड्यूस ओनली सेक्सुअली, उनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, या फिर दे रिप्रोड्यूस एसेक्सुअली, कि वो उनमें क्या होता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। तो अगर आप रिप्रोडक्शन के हिसाब से देखें, रिप्रोडक्शन के दृष्टिकोण से देखें, तो इन सब में क्या होता है, और एसेक्सुअल क्या होता है, रिप्रोडक्शन होता है। तो सही आंसर होगा कि दे रिप्रोड्यूस ए सेक्सुअली, ये क्या होगा आपका सही आंसर होगा। इसके बाद आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, one of the following organism does not reproduce by fission, this is. इनमें से कौन सा ऑर्गेनिज्म फिजन के द्वारा क्या नहीं करता है, रिप्रोडक्शन नहीं करता। तो ये कौन सा है, अमीबा, लीशमानिया, प्लेनेरिया या फिर प्लाज्मोडियम। तो अगर आप देखेंगे फिजन जो होता है, फिजन आपका प्लेनेरिया में नहीं होता। इसके अलावा इन सब में क्या होता है, फिजन होता है। अमीबा में भी binary_fision होता है, लीशमानिया में भी फिजन होता है, आपका प्लाज्मोडियम में भी फिजन होता है, मल्टीपल फिजन होता है, ठीक है। और प्लेनेरिया जो है इसमें रीजनरेशन होता है, तो सी प्लेनेरिया इसका क्या होगा, सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन है आपका, an organisms which may be considered to be kind of plant and reproduce by budding is, कि इनमें से कौन सा ऑर्गेनिज्म है जो एक प्रकार का प्लांट माना जाता है और budding की प्रोसेस के द्वारा जो रिप्रोडक्शन करता है, वो कौन है? पैरामीशियम है, ब्रेड मोल्ड है, हाइड्रा है या फिर यीस्ट है। तो अगर इनमें से अगर आप देखें जो सही आंसर जो होगा आ, इसका जो सही आंसर है, सही आंसर होगा यीस्ट। यीस्ट पाउडर जो है इसमें क्या होता है, यीस्ट जो होता है बेकरी वगैरह में भी इसका यूज किया जाता है, तो budding की प्रोसेस के द्वारा ये क्या करता है, रिप्रोडक्शन करता है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in animal which reproduce by the process of budding is, an animal which reproduce by process process of budding, कौन सा एनिमल budding की प्रोसेस के द्वारा रिप्रोडक्शन करता है, प्लाज्मोडियम, यीस्ट, हाइड्रा या फिर प्लेनेरिया। तो यहाँ पे बात आई है इन एनिमल की कि कौन सा एनिमल budding की प्रोसेस के द्वारा रिप्रोडक्शन करेगा, तो इसका जो सही आंसर होगा, सही आंसर होगा हाइड्रा, इसका सही आंसर होगा हाइड्रा। नेक्स्ट है, in Spirogyra asexual reproduction take place by. Spirogyra में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन किसके द्वारा होता है? Division of a cell into two cells नहीं, breaking of filament into smaller bits या फिर division of cell into many cells, ये भी नहीं है, formation large number of buds, ये भी नहीं है। इसका सही आंसर है B, breaking up of filament into smaller bits. अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, the ability of cells to divide into several cells during reproduction in Plasmodium is called. Plasmodium में वो एबिलिटी जिसमें जो सेल्स है वो डिवाइड हो जाती है बहुत सारी सेल्स में, इसको क्या कहेंगे? budding कहेंगे, fragmention कहेंगे, binary_fision कहेंगे या फिर मल्टीपल फिजन कहेंगे। तो इसका जो सही आंसर होगा, सही आंसर होगा डी, मल्टीपल फिजन, क्योंकि इसमें क्या होता है, एक जो सेल है वो क्या हो जाती है, कई सेल में वो क्या हो जाती है, डिवाइड हो जाती है, जिसको क्या कहते हैं, मल्टीपल फिजन कहते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट है, in Rhizopus fungus the fine thread like structure spread on a whole surface of slice of bread are called. कि राइजोपस में जो क्या होते हैं, जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है जो ब्रेड में पूरे फैल जाते हैं उनको क्या कहते हैं, राइजॉइड कहते हैं, स्टेम कहते हैं, रूट कहते हैं या फिर हाइफी कहते हैं। तो उनका जो सही आंसर है, सही आंसर है हाइफी उनको कहेंगे। इनको क्या कहेंगे आप, इनको कहेंगे हाइफा इनको कहते हैं। अब इसके बाद आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, vegetative propagation refers to the formation of new plant from the following existing organism of the plant. कि इनमें से।